हेलो दोस्तों, Sai is here back with another important video. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फुल रोम का backup कैसे लेते हैं विथ ऐप लॉगिन डेटा के साथ। मतलब यहाँ पर आपका जो कुछ भी बाबू सोना, गैसोलीन, पाइपलाइन, अदरक, लहसुन, सांबार, जो कुछ भी है सारी चीज़ें उसमें आ जाएगी, आपके लॉगिन में ही आ जाएगा। ऐप में जो कुछ डेटा लॉगिन था, गूगल आईडी जैसी थी, सारी चीज़ें एज इट इज़ पहले जैसा था फिर वैसा हो जाएगा, ठीक है। और सेकंड चीज़, यहाँ पर इनक्रिप्टेड यूज़र और डिक्रिप्टेड यूज़र्स को कौन सी बातें ध्यान में रख के ये प्रोसेस को करनी है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। देन थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर इस प्रोसेस को करते टाइम आपको कुछ इश्यूज आ सकती है, आई रिपीट, कुछ इश्यूज आ सकती है, तो उनको कैसे फिक्स करोगे ये भी चीज़ें मैं इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। पूरा एक डिटेल गाइड यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को जो है लाइक कर देना और हाँ, चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। आप कर क्या रहे हो यार, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपने वीडियो देखा या नहीं रोज, इंपॉर्टेंट ये है कि आपने सब्सक्राइब किया या नहीं, क्योंकि क्या पता कौन सा इंपॉर्टेंट वीडियो कब यहाँ पे आ जाए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट फाइल्स और अपडेट्स मैं प्रोवाइड करते रहता हूँ। So without any wasting of time let's begin. तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान में लेनी है कि आपका फ़ोन इनक्रिप्टेड है या डिक्रिप्टेड है, ठीक है। तो कैसे चेक करोगे फ़ोन इनक्रिप्टेड है या डिक्रिप्टेड है, तो सबसे पहले सिक्योरिटी में चलेंगे। देन यहाँ पर जो है मोर सिक्योरिटी सेटिंग्स में देखोगे तो यहीं पे आपको इंक्रिप्शन एंड क्रेडेंशियल शो होगा। तो यहाँ पे मेरा जो फ़ोन है वो डिक्रिप्टेड है, फ़ोन नॉट इंक्रिप्टेड लिखा है, ठीक है। अब ये इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट क्या होता है, कैसे करते हैं, इससे रिलेटेड वीडियो आई बटन पे मिलेगा, जाके देखो, समझ लो क्या होता है तो, ठीक है। तो मेरा जो डिवाइस है वो डिक्रिप्टेड है, वैसे मैं प्रोसेस दोनों के लिए बताने वाला हूँ, इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट के लिए, ठीक है। देन सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपको जो लॉक वगैरह आपने जो कुछ रखा होगा, पिन पैटर्न पासवर्ड सब कुछ रिमूव करना है, ठीक है। प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपना पिन पैटर्न पासवर्ड जो कुछ है वो रिमूव करना है, वरना आगे जाके बहुत लोचा हो जाएगा, तो ध्यान में रखना। सेकेंड चीज़, यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा होम स्क्रीन सेटअप कुछ इस तरह से है। यहाँ पे ऐप्स है, उसमें मेरी गूगल आईडी भी लॉगिन है, सब कुछ दिखा दे रहा हूँ। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखना, आगे यही चीज़ें एज इट इज़ होनी चाहिए जब मैं फिर से रिस्टोर करूँगा रोम को। यहाँ पर मेरा ऐप जो है टेलीग्राम लॉगिन है एज इट इज़, जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा चैनल यहाँ पे एज इट इज़, यहाँ पे मेरी आईडी लॉगिन है, ठीक है। मेरा गूगल आईडी भी मैंने दिखा दिया हूँ, सब कुछ लॉगिन है। यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, तो ये देखिए एंड्रॉयड 13 है, पैरानॉइड यहाँ पे मैं रोम यूज़ कर रहा हूँ अभी फिलहाल के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जैसे कि आपने अभी देख ली है, ठीक है। तो मैंने ये सब कुछ दिखा दिया। अब चलते हैं रिकवरी में। तो यहाँ पे मैं अपने फ़ोन को रिकवरी में बूट कर लेता हूँ।
तो आपको पता ही होगा अपने डिवाइस को Custom Recovery में कैसे बूट करते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं डबल रिपीट नहीं करता हूँ, ठीक है। तो मैं आ चुका हूँ TWRP recovery में। अब इसके जगह पे कोई भी रिकवरी हो सकती है, दिखा दूंगा आगे सारी रिकवरीज में कैसे ऑप्शंस रहेंगी। तो सबसे पहला काम आपको जाना है backup पे, ठीक है। backup पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सारे पार्टीशंस जो है वो टिक कर लेनी है, एक्सेप्ट कैच पार्टीशन, उसकी ज़रूरत नहीं होती है, तो हमें यहाँ पे कैच पार्टीशन को अनटिक करना है। और जो डेटा पार्टीशन है, ये डेटा पार्टीशन में ही आपका app, app data, app login सब कुछ आ जाता है, तो ये बहुत कंपलसरी है इसको टिक करना, ऐप्स अगर आपको चाहिए लॉगिन के साथ, ठीक है। देन उसके बाद सेकंड चीज़ यहाँ पे ध्यान में दो, इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन दिया है। अब ये वाला ऑप्शन क्यों यूज़ होगा, अगर आपके इंटरनल स्टोरेज में फोटोज़, वीडियोज़, फाइल्स जो कुछ भी है वो सारी चीज़ें इंटरनल स्टोरेज में होती है, राइट। तो इंटरनल स्टोरेज अगर आप टिक करोगे तो इंटरनल स्टोरेज भी यहाँ पे backup होगा, लेकिन बहुत बड़ा हो जाएगा यार, मैं उसको टिक करूंगा नहीं। और ये इंटरनल स्टोरेज वाला ऑप्शन हर रोम में नहीं हो, मतलब सॉरी हर रिकवरी में यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता ऑप्शन। अब ये पिच ब्लैक रिकवरी है मेरा Realme XT, इसमें जो ऑप्शन है दिया गया है पिच ब्लैक रिकवरी में, ठीक है। देन यहाँ पे ऑरेंज फॉक्स रिकवरी है, Redmi 5A रोम है, सॉरी Redmi 5A phone है मेरा। तो यहाँ पे मैं backup पे एक बार क्लिक करता हूँ, तो अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे स्टोरेज वाला ऑप्शन नहीं है, लेकिन बाकी पार्टीशंस हैं बट स्टोरेज वाला ऑप्शन नहीं है। इंटरनल स्टोरेज की बात कर रहा हूँ, तो वो हर एक रिकवरी में नहीं होता है इंटरनल स्टोरेज। तो अगर इन केस अगर आपके इंटरनल स्टोरेज में फोटोज वीडियोस अगर इंपॉर्टेंट डेटा है तो वो डिलीट हो जाएगा, याद रखियो। हाँ, तो इसके लिए आपको इंटरनल स्टोरेज में जो कुछ भी डेटा है उसको मेमोरी कार्ड या एसडी कार्ड में डायरेक्टली पहले कॉपी करना पड़ेगा, अगर इस तरह इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं होता है तो। अगेन यहाँ पे ये देखो मेरी दूसरा फोन है Asus Zenfone Max Pro M1, यहाँ पे भी इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं है। तो दो फोन्स में मेरे इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन है रिकवरीज में, यहाँ पे दो फोन्स में नहीं है। तो जिन फोन्स में नहीं मिलता है इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन तो उसमें आपका इंटरनल स्टोरेज का backup नहीं बनेगा। तो उस केस में आपको ध्यान में रखना है कि अपने एसडी कार्ड में या फिर पेन ड्राइव में डाल लेना ऑलरेडी फोटोज़ वीडियोस जो कुछ होगा आपका डेटा, ठीक है। तो मैं इंटरनल स्टोरेज को टिक करता नहीं हूँ क्योंकि इसमें बहुत बड़ा बन जाएगा, फिर वो backup इतना बड़ा बनेगा कि बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। तो मैं उसका टिक नहीं करता हूँ। सारे पार्टीशन को टिक कर लिए एक्सेप्ट इंटरनल स्टोरेज और आ, कैच पार्टीशन। बाद में इसको backup किस में लेना है ये इंपॉर्टेंट है, आप एसडी कार्ड में ले सकते हो, मेमोरी कार्ड में ले सकते हो। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर आप फॉर्मेट डेटा करने वाले हो, मतलब इंक्रिप्टेड यूजर हो, तो यहाँ पर ध्यान रखिए जो डेटा का backup है, मतलब जो भी फाइल अभी backup लेने वाले है, इसको आपको एसडी कार्ड या फिर पेन ड्राइव में लेना है, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी, राइट। तो मैं अभी backup ले रहा हूँ, इसको इंटरनल स्टोरेज में ही ले रहा हूँ backup, ठीक है, क्योंकि मेरा फ़ोन क्या है, डिक्रिप्टेड है और मेरे को फॉर्मेट डेटा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे backup बन रहा है, होने देते हैं। मैं वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड करूंगा क्योंकि बहुत टाइम लग सकता है इसमें, ठीक है, तो होने देते हैं इसको अच्छे से। आ, इस बीच में एक इंपॉर्टेंट बात, डिक्रिप्टेड इनक्रिप्टेड क्या होता है इससे रिलेटेड वीडियो मैं आई बटन पे दिया हूँ करके बोला हूँ, उसको देखोगे नहीं तो समझेगा नहीं आपको, तो वो वीडियो देख लेना पहले, आई बटन पे वीडियो दिया हूँ, लिंक है उसकी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा लिंक, देख लेना वीडियो।
ओके, वीडियो को मैंने फॉरवर्ड किया हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो backup सक्सेसफुली हो चुका है पूरा 100% एज इट इज़, जैसे कि आप देख पा रहे हो पूरी फाइल का backup हो चुका है। अब इंपॉर्टेंट बात, अब इस backup को रीस्टोर करने के लिए हमें कहाँ जाना पड़ता है, रीस्टोर वाले ऑप्शन में जाना पड़ता है। तो इस तरह की फाइल बनती है, हालांकि इसको हम रीनेम भी कर सकते हैं पहले ही जब मतलब backup करते तब, लेकिन मैंने कुछ रीनेम नहीं किया है, एज इट इज़ रखा है, ठीक है। तो ये देखिए इस पर क्लिक किया हूँ तो सारे पार्टीशंस का backup बना हुआ है इसके अंदर। तो अब एक इंपॉर्टेंट बात, अब ये backup आप जो है मैंने जैसे कि बोला था आपको, इसको अगर आप फॉर्मेट डेटा करने वाले हो तो इसको एसडी कार्ड या फिर पेन ड्राइव में रख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आ, मैं दिखा दूंगा आगे। तो सबसे पहले मैं वाइप कर देता हूँ, मतलब यहाँ पे मैं रोम रोम चेंज करने वाला हूँ। तो Dalvik cache system vendor data system E X T सारे पार्टीशन टिक कर दिए, मैं इसको वाइप कर दिया तो पूरी रोम वाइप हो चुकी है, मतलब पूरी रोम उड़ा दी मैंने डेटा के साथ। ओके, अब मैं यहाँ पे दूसरी रोम फ्लैश करने वाला हूँ। कौन सी रोम फ्लैश करूँगा, कोई भी अपने मर्जी से कोई भी रोम यहाँ पे मैं फ्लैश कर दूंगा। सबसे पहले फर्मवेयर फ्लैश किया हूँ और ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ इसलिए मैं दूसरी रोम फ्लैश करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट इलेक्सर की रोम फ्लैश कर देता हूँ, ठीक है। तो ये फ्लैशिंग पे डाल दिया। थोड़ा वीडियो को फट से फॉरवर्ड करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं खाते हैं, फटाफट आपका भी टाइम बचना चाहिए और मैं भी फटाफट एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। ओके, यहाँ पे दूसरी रोम मैंने फ्लैश कर दी, हो गया फ्लैश। अब पता ही है हमें फॉर्मेट डेटा करेंगे, जैसे मैंने बोला था इंक्रिप्टेड यूज़र हो तो फॉर्मेट डेटा करोगे, तो ये फॉर्मेट डेटा करते हो ना तब आपका जो है पूरा इंटरनल स्टोरेज के साथ सब उड़ जाता है। तो इसलिए मैंने बोला था अगर इंक्रिप्टेड यूज़र हो तो आपको क्या करना है, फोटोज़, वीडियोज़, फाइल्स जो कुछ है इंटरनल स्टोरेज में उन सबको एसडी कार्ड या फिर पीसी में या फिर पेन ड्राइव में डाल लेना है। और जो फाइल बनाई थी, जो backup किया था, उस फाइल को भी आपको कहाँ डालना है, पेन ड्राइव या फिर एसडी कार्ड या फिर पीसी में डाल लेना है। क्या इसे डालोगे, ये देखो ये जो फाइल है आप इंस्टॉल पे जा रहे हो तो यहाँ पे देखो TWRP फोल्डर रहेगा आपके इंटरनल स्टोरेज में, पूरा TWRP फोल्डर उठा के कॉपी पेस्ट कर देना अपने पीसी या फिर जो कुछ जहाँ पे भी रखने वाले हो वहाँ पे, ठीक है। या फिर डायरेक्ट आप backup ले रहे हो तो अच्छी बात है, मतलब एसडी कार्ड में backup ले रहे हो या फिर पेन ड्राइव में ले रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं डिक्रिप्टेड यूजर हूँ, फॉर्मेट डेटा तो करूँगा ही नहीं, यहाँ पे मैं DFE फ्लैश करूँगा और डायरेक्टली रिबूट कर दूंगा अपने डिवाइस को, ठीक है। तो फिर तो मेरे को फॉर्मेट डेटा नहीं करूँगा तो मुझे इंटरनल स्टोरेज को बचाने की भी जरूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी सेफ रहेगा मेरा इंटरनल स्टोरेज। ओके, तो यहाँ पे मैं रीबूट कर देता हूँ, तो इसको फर्स्ट बूट होने देते हैं। यहाँ पे मैंने रोम टोटली चेंज कर दिया हूँ और हमारी जो रीस्टोर वाली फाइल थी, जो backup लिया था, वो फाइल अभी भी हमारे इंटरनल स्टोरेज में पड़ी हुई है, रेडी है, कोई दिक्कत नहीं है। उसको मैं रीस्टोर करके दिखाऊंगा आगे। तो सबसे पहले ये देखो मैंने रोम चेंज कर दिया, जैसे कि आप देख पा रहे हो प्रोजेक्ट इलेक्सर की रोम है, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं, <laughs> तो सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ। ये देखो Android 13 project Elixir Poco F1, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने रोम चेंज कर दिया हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप, तो यहाँ पर सब कुछ तो सही है। अब मैं फिर से इसको बूट करता हूँ रिकवरी में और आपको पुराना जो रोम हमने backup लिया था उसको रीस्टोर करके देखेंगे, ठीक है। तो इसको रिस्टोर कर लेना है हमें, तो फिर से इसको मैं लेके जाता हूँ रिकवरी में। सॉरी, ये गूगल असिस्टेंट ओपन हो रहा है, शायद मुझे सेटिंग करके फिर से इसको करना पड़ेगा पावर मेनू में। ओके, ठीक है। और एक बात ध्यान में रखना, ये जो नई रोम फ्लैश कर रहे हो ना, इसमें अगर आपने फिर से लॉक डाला है तो उसको भी निकाल लो, याद रखो। हाँ, तो मैंने तो लॉक किया, अभी तो बूट किया सिर्फ रोम को, तो फिर लॉक तो लगाया ही नहीं मैंने, तो फिर ज़रूरी नहीं है। ओके, तो आ चुके हैं हम रिकवरी में फिर से। अब नेक्स्ट स्टेप ध्यान से देखना। सबसे पहला काम क्या करेंगे, वाइप में चलेंगे, एडवांस वाइप में चलेंगे, डेल्विक कैचे सिस्टम वेंडर डेटा और सिस्टम ई एक्स टी पार्टीशन, जो भी हमें वाइप करना ज़रूरी होता है वो सब वाइप कर देंगे, ठीक है। क्लिक किया, स्वाइप किया, wiping process complete successfully. Then next step, अब आएंगे रिस्टोर पे। रिस्टोर पे आने के बाद सिंपली ये जिप हमें सेलेक्ट करनी होगी, ठीक है। और देखो यार, अब एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप रिस्टोर करने जा रहे हो, अपने पीसी में डाल के रखा था, फिर से उसको इंटरनल स्टोरेज में डालोगे तो ये TWRP folder उठा के फिर से अपने इंटरनल स्टोरेज में डाल देना, अगर इनक्रिप्टेड यूजर थे, आपने दूसरे जगह पे backup लिया हो तो, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा तो डायरेक्ट इंटरनल में है, सिलेक्ट करूंगा सिंपली और डायरेक्ट स्वाइप करूंगा। तो इस सिलेक्ट किया, जो भी पार्टीशंस का मेरे को backup मैंने बनाया था उन सबको जो है यहाँ पे टिक रहने देना है, कुछ अनटिक मत कर देना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है सब कुछ। तो उसके बाद सिंपली हमें क्या करेंगे, स्वाइप करेंगे यहाँ पे, और जैसे ही स्वाइप करूंगा तो यहाँ पर जो है वो फ्लैशिंग प्रोसेस जो है स्टार्ट होगा। सिंपली यहाँ पे एक छोटा सा एरर आया हुआ है, तो इस एरर को फिक्स करना पड़ेगा। तो ये आपके इसमें नहीं आएगा शायद, मेरा सिस्टम ई एक्स टी है ना इसमें, तो इसलिए थोड़ा ये दिक्कत हो रहा है। तो मुझे सिंपली ये mount system partition read only को एक बार अनटिक कर देना पड़ेगा, इससे फिक्स हो जाएगा ये इशू, ठीक है। वैसे ये इशू आपको आएगा नहीं, अगर आए आ रहा है तो यही काम कर देना, वो जो सिस्टम पार्टीशन रीड ओनली उसको अनटिक कर देना, फिर से स्वाइप करना रिस्टोर में जाके। तो देखो रिस्टोर प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है विदाउट एनी एरर्स, तो होने देते हैं इसको। अब इसको बहुत टाइम लगेगा, जैसे हमने backup लिया था उसमें उतना टाइम नहीं लगता है, लेकिन जब रिस्टोरेशन प्रोसेस करते हैं ना तो उस टाइम पे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो आप अभी कर लेना थोड़ा टाइम वेट। तो मेरा हो चुका है, मैंने वीडियो को फॉरवर्ड किया हूँ, रिस्टोरेशन प्रोसेस सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। अब सिंपली हमें कर देना है क्लिक रीबूट सिस्टम पे, ठीक है। तो यहाँ पर अगेन यहाँ पे रीबूट होने में, मतलब फ़ोन को चालू होने में थोड़ा सा टाइम ले सकता है, तो वेट करना पड़ेगा। अब और एक एरर यहाँ पे आपको फेस करने को मिल सकता है, ठीक है, सबको आएगा ये ज़रूरी नहीं है, बट आ सकता है बोल रहा हूँ। अब इन केस अगर आपका फ़ोन बूट ना हो कि अगर फास्ट बूट में चला जा रहा है तो क्या करोगे? सिंपल है, आपका जो स्टॉक रोम, आई सॉरी <laughs> जो भी आपका मतलब जो जिसका भी backup लिया था ना रोम का, उस रोम को डर्टी फ्लैश कर देना एक बार। क्या कर देना? डर्टी फ्लैश कर देना, मतलब उस रोम को कुछ भी वाइप किए बगैर डायरेक्टली एक बार फ्लैश कर देना और रीबूट पे क्लिक कर देना, बस काम खत्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो देखो फ़ोन तो चालू हो चुका है मेरा और सारा setup screen as it is है। लॉगिन चेक करता हूँ, ये देखो मेरा Telegram as it is login है, मेरा गूगल एज इट इज़ जो गूगल आईडी है वो भी एज इट इज़ है, सारी चीज़ें बिल्कुल पहले जैसे थी अभी भी वैसे हैं, कोई चेंजेस नहीं है। तो इस तरह से आप फुल रोम का backup ले सकते हो विथ App Data के साथ, सही है ना। इस तरह से आप फुल डेटा का मतलब फुल रोम का backup ले सकते हो App Data के साथ, ऐप लॉगिन्स के साथ, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था, बट कुछ चीज़ें दिक्कत आपको दे सकती थी, उनको भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया हूँ और एक प्रॉपर गाइड आपको किया हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप भी अपना फुल रोम का backup बना सकते हो एज अ सेफ के पर्पस के लिए, ठीक है। कुछ दिक्कत वगैरह आती है तो इस तरह से आप अपना पूरा डेटा भी वापस मिल जाएगा आपको। और याद रखना इंटरनल स्टोरेज सेफ, मतलब अगर आप डिक्रिप्टेड यूजर हो तो कोई बात नहीं है, बट इनक्रिप्टेड यूजर हो तो इंटरनल स्टोरेज में जो भी फाइल्स वगैरह हैं वो सबका backup ले लेना। तो चलो वीडियो पसंद आएंगे तो वीडियो को लाइक कर दो और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर दो। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। लव you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।